मित्रों, हिंदू धर्म में बंदरों को हनुमान जी की संतान का दर्जा दिया गया है। अगर आपके घर या फिर छत पर बार बार बंदर आते हैं तो वो आपको कुछ बताना चाहते हैं, आपको कुछ संकेत देना चाहते हैं। वो संकेत अच्छे भी हो सकते हैं और बहुत ज़्यादा बुरे भी। तो आइए वेदों के अनुसार, पुराणों के अनुसार और शास्त्रों के अनुसार जानने की कोशिश करते हैं कि बंदर हमें क्या संकेत देना चाहते हैं। नंबर एक, मित्रों, अगर बंदर आपके घर पर किसी पवित्र त्यौहार जैसे कि दीपावली, रक्षाबंधन, होली, गणेश चतुर्थी, जितने भी पवित्र त्यौहार होते हैं, जितने भी पवित्र व्रत होते हैं, ऐसे व्रत पर आपकी छत पर या आप, आपके घर पर आते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत है, बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत है। ये संकेत दर्शाता है कि आपके परिवार में हमेशा खुशियाँ बनी रहेगी। आप जिस भी नए कार्य को करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी, आपके घर के अंदर कभी भी ग्रह कलेश नहीं होगा। नंबर दो, मित्रों, वेदों के अनुसार, पुराणों के अनुसार और शास्त्रों के अनुसार अगर आप कोई भी फल लेकर, किसी भी प्रकार का एक फल लीजिए और ओम ह्रीं क्लीं धन देही देही स्वाहा इस मंत्र का 108 बार जाप करके अगर वो फल आप बंदर को खिलाते हैं तो इससे आपके घर के अंदर कभी भी धन की कमी नहीं आएगी। आप जिस भी कार्य को करेंगे उसमें सफल होंगे, हमेशा धन प्राप्ति के नए नए मार्ग आपके लिए खुलते रहेंगे। नंबर तीन, शास्त्रों की अगर मैं मानूं और वेदों की अगर मैं मानूं तो मित्रों, कभी भी गर्भवती महिला को बंदर का मुंह नहीं देखना चाहिए, क्योंकि ऐसा ऐसा करने पर आपकी जो होने वाली संतान है उसके अंदर बंदरों जैसे लक्षण उत्पन्न होते हैं। तो कभी भी भूल से भी गर्भवती महिलाएं बंदर का मुख ना देखें।